हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में RTET 2011 के पेपर लेवल फर्स्ट में पूछे गए child development and pedagogy portion के 30 क्वेश्चन सॉल्व किए गए हैं। एंड फ्रेंड्स, ये क्वेश्चंस बोर्ड के द्वारा रिलीज की गई ऑफिशियल आंसर की के साथ सॉल्व किए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, खिलौनों की आयु कहा जाता है पूर्व बाल्यावस्था को, उत्तर बाल्यावस्था को, शैशव अवस्था को या इनमें से सभी। खिलौनों की आयु पूर्व बाल्यावस्था को कहा जाता है और उत्तर बाल्यावस्था को खेल की आयु कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? दल या समूह में रहने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था, प्रश्न करने की अवस्था या खेलने की अवस्था। ऑप्शन डी, खेलने की अवस्था या खेल की आयु पूर्व बाल्यावस्था की नहीं, उत्तर बाल्यावस्था की विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्वों में परिवर्तन समझने लगते हैं? एक उत्तर बाल्यावस्था का बालक द्रव्यमान, संख्या और क्षेत्र, इन तीनों ही तत्वों में परिवर्तन समझने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास का अर्थ है परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला या अभिप्रेरणा के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला या अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला या परिपक्वता एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की श्रृंखला। Correct answer option C. Next question, विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन ए, विकास की प्रत्येक अवस्था के अपने खतरे हैं। ऑप्शन बी, विकास उकसाने या बढ़ावा देने से नहीं होता है। ऑप्शन सी, विकास सांस्कृतिक परिवर्तनों से प्रभावित होता है। ऑप्शन डी, विकास की प्रत्येक अवस्था की अपनी विशेषताएं होती है। Correct answer option B. Next question, निम्न में से कौन सा विकासात्मक कार्य उत्तर बाल्यावस्था के उपयुक्त नहीं है? ऑप्शन ए, सामान्य खेलों के लिए आवश्यक शारीरिक कुशलताएं सीखना। ऑप्शन बी, पुरुषोचित या स्त्रियोचित सामाजिक भूमिकाओं को प्राप्त करना। ऑप्शन सी, वैयक्तिक आत्मनिर्भरता प्राप्त करना। ऑप्शन डी, अपने हम उम्र बालकों के साथ रहना सीखना। Correct answer option B. Next question, सामान्य परिपक्वन से पहले प्रशिक्षित करना प्रायः सामान्य कौशलों के निष्पादन के संदर्भ में बहुत लाभकारी होता है या कुल मिलाकर हानिकारक होता है या दीर्घकालिक दृष्टि से लाभकारी होता है या लाभकारी हो या हानिकारक, यह इस पर निर्भर करता है कि प्रशिक्षण में किस प्रकार की विधि का प्रयोग किया गया है। Correct answer option D. Next question, पांच वर्ष का राजू अपनी खिड़की के बाहर तूफान को देखता है। बिजली चमकती है और कड़कने की आवाज आती है। राजू शोर सुनकर उछलता है। बार बार यह घटना होती है। कुछ देर शांति के पश्चात बिजली कड़कती है। राजू बिजली की गर्जना सुनकर उछलता है। राजू का उछलना सीखने के किस सिद्धांत का उदाहरण है? ये बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है जैसे पावलोव के प्रयोग में हुआ था, जिसमें कुत्ते की लार टपकाने की क्रिया का अनुबंधन घंटी की आवाज के साथ था। जैसे ही कुत्ता घंटी की आवाज सुनता लार टपका देता था। तो यहाँ राजू के उछलने की क्रिया का अनुबंधन बिजली की गर्जना के साथ है। तो ये एग्जाम्पल है शास्त्रीय अनुबंधन का। बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन RTET 2012 में लेवल फर्स्ट में पूछा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सकारात्मक दंड का निम्न में से कौन सा उदाहरण है? ऑप्शन ए, मित्रों के द्वारा उपहास। ऑप्शन बी, मित्रों के साथ समय बर्बाद करना। ऑप्शन सी, मीनमेख निकालना बंद करना। ऑप्शन डी, इनमें से सभी। Correct answer option A. Next question, निम्न में से कौन सा कथन अभिप्रेरणा एक प्रक्रिया के संदर्भ में उपयुक्त नहीं है? ऑप्शन ए, यह व्यक्ति को लक्ष्य की ओर ले जाता है। ऑप्शन बी, यह व्यक्ति की शारीरिक आवश्यकताओं की संतुष्टि करता है। ऑप्शन सी, यह मनोवैज्ञानिक आकांक्षा को प्राप्त करने में सहायता करता है। ऑप्शन डी, यह व्यक्ति को अप्रिय स्थिति से दूर रखता है। Correct answer option D. Next question, किसी उद्दीपन के निरंतर दिए जाने से व्यवहार में होने वाला अस्थायी परिवर्तन कहलाता है। किसी प्राणी को अगर लगातार उद्दीपन दिया जाए तो वह उसका अभ्यस्त हो जाएगा, तो ये होगा अभ्यस्तता। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यार्थियों की अभिवृत्तियों में परिवर्तन के लिए निम्न में से किस विधि का प्रयोग अध्यापक को नहीं करना चाहिए? ऑप्शन ए, दबाव से किसी बात या विचार के लिए राजी करना। ऑप्शन बी, किसी विचार को दोहराना अथवा दृढ़तापूर्वक व्यवहार। ऑप्शन सी, किसी प्रशंसनीय व्यक्ति के द्वारा समर्थन एवं स्वीकृति। ऑप्शन डी, संदेश के साथ साहचर्य स्थापित करना। Correct answer option A. Next question, उपलब्धि अभिप्रेरक के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए, उपलब्धि अभिप्रेरक जीवित रहने के लिए आवश्यक है। ऑप्शन बी, यदि व्यक्तिगत क्षमताओं की संतुष्टि महत्वपूर्ण है तो उपलब्धि अभिप्रेरक को विकास प्रेरक कहा जा सकता है। ऑप्शन सी, यदि व्यक्तियों के मध्य प्रतियोगिता पर बल है तो उपलब्धि अभिप्रेरक को सामाजिक अभिप्रेरक कहा जा सकता है। ऑप्शन डी, इनमें से सभी। Correct answer option D. Next question, छह से दस वर्ष की अवस्था में बालक रुचि लेना प्रारंभ करते हैं धर्म में, मानव शरीर में, यौन संबंधों में या विद्यालय में। Correct answer option D. Next question, कौन सिद्धांत व्यक्त करता है कि मानव मस्तिष्क एक बर्फ की बड़ी चट्टान के समान है जो कि अधिकांशतः छिपी रहती है एवं उसमें चेतन के तीन स्तर है? ये व्यक्त करता है सिगमंड का मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत और इसमें चेतन के तीन स्तर चेतन, अचेतन और अर्धचेतन होते हैं, जिसमें से अचेतन 90% होता है और वो छिपा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ लोगों का कहना है कि जब बालकों को गुस्सा आता है तो वे खेलने के लिए चले जाते हैं जब तक कि पहले से अच्छा महसूस नहीं करते। उनके व्यवहार में निम्न में से कौन सा प्रतिरक्षा तंत्र प्रतिलक्षित होता है? प्रक्षेपण, विस्थापन या प्रतिक्रिया निर्माण या उदात्तीकरण। Option B is the correct answer. Next question, समायोजन से तात्पर्य स्वयं का विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन करना है ताकि संतुष्ट किया जा सके आवश्यकताओं को। Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा व्यवहार भावनात्मक बाधा को प्रदर्शित नहीं करता है? बाल अपराध या कमजोरों को डराने वाला या भगोड़ापन या स्वलीनता। करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, स्वलीनता। नेक्स्ट क्वेश्चन, निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है समावेशित शिक्षा द्वारा, मुख्य धारा में डालकर या समाकलन द्वारा या इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, समावेशित शिक्षा द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी मानसिक मंदता की विशेषता नहीं है? ऑप्शन ए, बुद्धि लब्धि का 25 से 70 के मध्य होना। ऑप्शन बी, धीमी गति से सीखना एवं दैनिक जीवन की क्रियाओं को न कर पाना। ऑप्शन सी, वातावरण के साथ अनुकूलन में कठिनाई। ऑप्शन डी, अंतर्वैयक्तिक संबंधों का कमजोर होना। Correct answer option D. Next question, विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए निम्न में से कौन सा तरीका अधिक महत्वपूर्ण है? ऑप्शन ए, सह शैक्षिक क्रियाओं का प्रावधान। ऑप्शन बी, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। ऑप्शन सी, रुचियों की भिन्नता। ऑप्शन डी, अध्यापक की भूमिका एवं विद्यालय वातावरण। Correct answer option D. Next question, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में निर्दिष्ट किया गया है कि कक्षा एक से कक्षा पांच तक यदि प्रवेश दिए गए विद्यार्थियों की संख्या 200 से अधिक है तो विद्यार्थी अध्यापक आवश्यक अनुपात होगा, ये होगा चालीस अनुपात एक। नेक्स्ट क्वेश्चन, कमजोर वर्ग के बालक से तात्पर्य है। ऑप्शन ए, ऐसे अभिभावकों के बालक से जिनकी वार्षिक आय कम है। ऑप्शन बी, ऐसे अभिभावकों से जो वंचित वर्ग में आते हैं। ऑप्शन सी, ऐसे अभिभावकों के बालक से जो गरीबी रेखा के नीचे की सीमा में आते हैं। ऑप्शन डी, ऐसे अभिभावकों के बालक से जो सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम सीमा की वार्षिक आय की सीमा के नीचे के वर्ग में आते हैं। Correct answer option D. Next question, क्रियात्मक अनुसंधान के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, यह अध्यापकों एवं शिक्षा व्यवसाय से जुड़े लोगों के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन बी, यह किसी विशिष्ट समस्या के समाधान के लिए किया जाता है। ऑप्शन सी, व्यापक स्तर पर निर्णय लेने के लिए सूचना संकलन का कार्य इसमें किया जाता है। ऑप्शन डी, स्थानीय स्तर पर रोजमर्रा की समस्याओं के समाधान के लिए क्रियात्मक अनुसंधान किया जाता है। Correct answer option C. Next question, निम्न में से कौन सा कथन शिक्षण के बारे में सत्य नहीं है? ऑप्शन ए, शिक्षण में सुधार किया जा सकता है। ऑप्शन बी, शिक्षण औपचारिक एवं अनौपचारिक है। ऑप्शन सी, शिक्षण विज्ञान के साथ साथ कला भी है। ऑप्शन डी, शिक्षण अन्वेषण है। Correct answer option D. Next question, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 में गुणवत्ता आयाम शीर्षक के अंतर्गत अधिक महत्व दिया गया है। ऑप्शन ए, भौतिक संसाधनों को। ऑप्शन बी, शिक्षित एवं अभिप्रेरित अध्यापकों को। ऑप्शन सी, बालकों के लिए ज्ञान के संदर्भ में संरचित अनुभवों को। ऑप्शन डी, बालकों के लिए संरचित अनुभव एवं पाठ्यक्रम सुधार को। Correct answer option D. Next question, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 में निम्न में से किस परीक्षा संबंधी सुधारों को सुझाया गया है? ऑप्शन ए, कक्षा टेंथ की परीक्षा ऐच्छिक। ऑप्शन बी, विद्यालय शिक्षा की विभिन्न अवस्थाओं पर राज्य स्तर की परीक्षा संचालन। ऑप्शन सी, प्रतियोगी प्रवेश परीक्षाओं को ऐच्छिक। ऑप्शन डी, इनमें से सभी। Correct answer option A. Next question, दबाव को कम करने एवं परीक्षाओं में सफलता के लिए आवश्यक है। ऑप्शन ए, कम अवधि की परीक्षाओं में अंतरण। ऑप्शन बी, विद्यालय शिक्षा की विभिन्न चरणों में परीक्षाओं का आयोजन। ऑप्शन सी, वार्षिक एवं अर्धवार्षिक परीक्षाएं। ऑप्शन डी, विभिन्न प्रवेश परीक्षाओं के लिए विभिन्न एजेंसियों की स्थापना। Correct answer option A.
नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्यांकन का उद्देश्य है ऑप्शन ए, बालकों को धीमी गति से सीखने वाले एवं प्रतिभाशाली बालकों के रूप में लेबल करना। ऑप्शन बी, जिन बालकों को उपचारात्मक शिक्षा की आवश्यकता है उनकी पहचान करना। ऑप्शन सी, अधिगम की कठिनाइयों व समस्या वाले क्षेत्रों का पता लगाना। ऑप्शन डी, उत्पादक जीवन जीने के लिए शिक्षा किस सीमा तक तैयार कर पाई है का पुष्टि पोषण करना। Correct answer option D. Last question, प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में किसे बेहतर मानते हैं? वीडियो अनुरूपण, प्रदर्शन, स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव या इनमें से सभी। Correct answer option C. Then friends, ये थे साइकोलॉजी के 30 क्वेश्चंस जो कि RTET 2011 के पेपर लेवल फर्स्ट में पूछे गए थे और ये क्वेश्चंस हमने ऑफिशियल आंसर की के साथ सॉल्व किए हैं। अगर आपको ये एफर्ट अच्छा लगा हो और वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much and all the best.